दोस्तों, किराएदारी हमारे देश में हमेशा से ही बहुत महत्वपूर्ण विषय रहा है और काफ़ी लोगों को प्रभावित भी करता है। कई बार ऐसा होता है कि किराएदारी काफ़ी पुरानी हो जाती है और मकान मालिक किसी कारणवश किराएदार को बेदखल करने के लिए किराएदार पर कोई कार्यवाही नहीं कर पाता है। ऐसी स्थिति में किराएदार हावी होने लग जाता है और खुद को मालिक मान बैठता है। लेकिन इस स्थिति के बारे में कानूनी प्रावधान क्या है? क्या लंबी अवधि तक किराएदारी रहने के बाद किराएदार उस संपत्ति का स्वामी हो जाता है? आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। विषय काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो से आपकी कई भ्रांतियां भी दूर होने वाली है। वीडियो को शुरू करने के पहले यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि समय-समय पर हम ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर आते हैं। दोस्तों, मकान को किराए पर देने के समय काफ़ी लोगों के दिमाग में यह भ्रांतियां रहती है कि यदि हम किराएदार के साथ किराया एग्रीमेंट कर लेंगे तो वह उसके पक्ष में जाएगा और हम कभी भी मकान खाली नहीं करवा सकेंगे, और यदि हमने किराएदार को किराया रसीद जारी करके दे दी तो वह अपना मालिकाना हक भी क्लेम कर सकता है, या फिर किराएदार काफ़ी लंबे समय तक मकान में रह गया तो वह उस मकान का मालिक बन जाएगा। हमें उस भ्रांति को अपने दिमाग से बिल्कुल हटा देना चाहिए, क्योंकि किराया एग्रीमेंट एक महीने का हो या 20 साल का, किराएदार हमेशा हमेशा के लिए किराएदार ही रहता है। वह कितनी ही अवधि तक किराएदार रह ले, मालिकाना हक क्लेम नहीं कर सकता। कोई किराएदार 100 साल तक भी लगातार किसी प्रॉपर्टी पर रहकर भी मालिकाना हक क्लेम करने का अधिकार नहीं होता है। बल्कि वास्तविकता यह है कि कभी भी किसी किराएदार को बिना Rent Agreement के प्रॉपर्टी में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि हम जैसे ही Rent Agreement बनाते हैं, किराएदार का एक स्टेटस तय हो जाता है कि वह किराएदार की हैसियत से उस संपत्ति पर काबिज होगा, और फिर वो किराएदार भले ही कितने लंबे समय तक उस प्रॉपर्टी पर रहे, उसका स्टेटस किराएदार का ही रहता है। आम धारणा ये हो सकती है कि Rent Agreement नहीं करना चाहिए या किराए की रसीद जारी करके नहीं देनी चाहिए, लेकिन कानूनी तौर पर बात करें तो ये दोनों ही चीज़ें काफ़ी आवश्यक चीज़ें हैं जो मकान मालिक और किराएदार दोनों के हितों का बचाव करने वाली होती है। कानूनी स्थिति के हिसाब से देखें तो वास्तविकता यह है कि हमें बिना Rent Agreement के कभी भी किराएदार को रखना नहीं चाहिए और कभी भी बिना रसीद के किराया प्राप्त नहीं करना चाहिए। कुछ लोगों का ये मानना है कि किराएदार अनुबंध यानी Rent Agreement तो 11 महीने का होता है और 11 महीने के बाद यदि किराएदार को वहां से हटाया नहीं जाता तो उसकी स्थिति बदल जाती है और वह मालिकाना हक क्लेम कर सकता है, लेकिन कानून में ऐसा कुछ भी नहीं है। यदि Rent Agreement 11 महीने का है और किराएदार उसके बाद भी प्रॉपर्टी पर कब्जा और अपनी हैसियत बनाए रखता है, अभी भी वह रेंट का पेमेंट करने के लिए बाध्य होता है और Rent Agreement के बाद की अवधि के लिए किराएदारी मौखिक मानी जाती है।
और तो और एक किराएदार कभी भी किराएदारी वाली property पर एडवर्स पोजेशन क्लेम नहीं कर सकता। दोस्तों, अब सवाल आता है कि यदि कानूनी स्थिति ये है तो फिर Rent Agreement हमेशा 11 महीने का क्यों किया जाता है? सबसे पहली बात यह है कि हमेशा Rent Agreement 11 महीने के नहीं बनाए जाते। Rent Agreement इससे कम या ज़्यादा समय के लिए भी होते हैं, लेकिन ज़्यादातर Rent Agreement 11 महीने के लिए बनाए जाते हैं। उसके पीछे कारण यह है कि इंडियन रजिस्ट्रेशन एक्ट के अनुसार कोई भी किराया अनुबंध जो Rent Agreement 11 महीने के ज़्यादा के समय के लिए हो, उसको रजिस्टर करवाया जाना जरूरी होता है। यानी सब रजिस्टर के ऑफिस में उस Rent Agreement का रजिस्ट्रेशन करवाए बिना वह वैलिड Rent Agreement नहीं माना जाता। और रजिस्ट्रेशन की इस प्रोसेस से बचने के लिए लोग 11 महीने का Rent Agreement लिखते हैं और उसी Rent Agreement में ये क्लॉज भी डाल दिया जाता है कि यदि किराएदार 11 महीने के समाप्ति के बाद भी उस property पर कब्जा बनाए रखता है तो किराया पिछले अवधि के किराए की बजाय बढ़ाकर इतना किराया दिया जाएगा। और इस आधार पर उस Rent Agreement की अवधि समाप्त होने के बाद भी वह Rent Agreement लगातार चलता रहता है। तो इस तरह से दो बातें अपने दिमाग में एकदम क्लियर कर लीजिए कि एक, किराएदार कितनी भी लंबी अवधि तक किराएदार रहे उसका स्टेटस चेंज नहीं होता है, वह हमेशा किराएदार ही रहेगा। और दूसरी बात यह है कि Rent Agreement की अवधि के बाद भी यदि किराएदार संपत्ति पर पोजेशन रखता है तो भी उसका स्टेटस हमेशा किराएदार ही रहेगा। अभी के लिए इतना ही। ऐसी ही यूजफुल लीगल जानकारियों को लेकर मिलते हैं अगले वीडियो में।